जलेबी बनाने के कई सारे तरीके हैं, बट जो तरीका आज मैं आपको बताऊंगा इस तरह से आप जलेबी सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 मिनट में घर पे बना पाएंगे। और सबसे पहले आप जलेबी देखिए, बाहर से एकदम करारी जलेबी बनेगी और अंदर से आपकी जलेबी पूरी रसभरी बन के तैयार होगी। और इसके साथ में हम बनाएंगे इंस्टेंट रबड़ी, जिसे आप सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट में बना सकते हैं और रबड़ी के साथ आप इस जलेबी को सर्व भी कर सकते हैं। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले चाशनी बनाएंगे तो 400 ग्राम यहाँ पर मैंने चीनी ली है। अगर 400 ग्राम आप चीनी लेंगे तो 250 एम एल आपने इसमें पानी ऐड करना है। आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी का यूज़ कीजिएगा। अब गैस की फ्लेम मैंने चालू कर दी है और गैस की फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम आपने चीनी को मेल्ट कर लेना है। बीच बीच में आप पलटा यहाँ पे चलाते रहेगा ताकि चीनी जो है पैन से न चिपके। जैसे चीनी मेल्ट हो जाएगी उसके बाद आपने पलटा चलाना छोड़ देना है और चीनी में जैसे हल्का सा बॉयल आना शुरू हो जाएगा। गैस की फ्लेम आपने मीडियम कर देनी है क्योंकि चीनी के ऊपर हल्की सी डस्ट वगैरह दिख रही है। अगर आपको भी लगता है आपकी चीनी पूरी साफ़ नहीं है तो इसमें आपने ना 2 बड़े चम्मच दूध के ऐड करने हैं। इससे क्या होगा, दूध से जो चीनी है ना पूरी साफ़ हो जाती है, इसमें कुछ भी डस्ट वगैरह पूरी तरह से निकल जाती है। ये देखिए मीडियम फ्लेम में आप इसको ना कम से कम 3 से 4 मिनट तक पकने दीजिए। ये जो साइड में झाग बनेगा इसमें सारी चीनी की डस्ट निकल जाती है और हमारा शुगर सिरप जो है, चाशनी जो है एकदम साफ बनती है। इस तरह से आपने देखिए लैडल की सहायता से इसको झाग को निकाल लेना है। तो ये देखिए अच्छे से मैंने झाग को यहाँ पे निकाल दिया है और हमारी जो चाशनी है एकदम साफ हो चुकी है। अब जलेबी में एक अच्छा कलर लाने के लिए आपने इसमें थोड़ा सा orange red food colour add करना है और अच्छा फ्लेवर लाने के लिए आपने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करना है। इलायची पाउडर नहीं है, 2 से 3 इलायची कूट के डाल सकते हैं। थोड़ा सा rose water मैंने इसमें ऐड किया है, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है इससे। सारे ingredients को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब आपने जो चाशनी बनानी है वो एक तार वाली आपने चाशनी बना के तैयार करनी है। कम से कम आपने ना 5 से 7 मिनट चीनी को मीडियम फ्लेम में यहाँ पे पकाना होता है। तो आगे देखिए इस तरह से तार चेक कर लीजिए। हमारी जो चाशनी है एक तार वाली यहाँ पे बन चुकी है। गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए। अब इसका बैटर बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 3 कप मैदा लिया है। मैदे को अच्छी तरह से मैंने छान लिया है। इसमें आपने ना 2 बड़े चम्मच बेसन ऐड करना है। बेसन से जलेबी में अच्छा टेस्ट तो आता ही आता है, अच्छा क्रंच भी आता है। और इसको फुलाने के लिए आप इसमें आधा चम्मच बेकिंग सोडा ऐड कीजिए और 1 छोटा चम्मच आपने इसमें दही ऐड करना है। अब जो आपने दही ऐड करना है थोड़ा सा खट्टा होना चाहिए। और दही क्यों डालते हैं, दही बेकिंग सोडा को एक्टिव करने के लिए डाला जाता है। और 2 कप आप इसमें ना पानी के ऐड कर दीजिए। पानी के साथ आप मैदे को अच्छी तरह से ना मिक्स कर लीजिए। देखिए, और पानी का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा किया जाता है। इस तरह से आपका जब लिक्विड डो बन जाएगा तो इसको आपने अच्छी तरह से ना फेंट लेना है। ये देखिए इस तरह से कम से कम 5 से 7 मिनट तक आपने ना मैदे को इसी तरह से फेंटना है। ऐसा फेंटने से क्या होता है, मैदे में जो एक लचक होती है ना वो थोड़ी कम हो जाती है और थोड़ी सी इसमें अच्छी फर्मेंटेशन भी आ जाती है। तो देखिए अच्छे से मैदे को मैंने फेंट लिया है।
अब इसके बाद आपने इसके ऊपर हल्का सा पानी स्प्रिंकल करना है और बाउल को साइडों को ना, बाउल की साइडें जो होती है उसको साफ़ कर लीजिए। इसको आपने ना पाँच से सात मिनट का रेस्ट देना है। उसके बाद आप इसकी जलेबी बनाइएगा। तो यहाँ पे मैंने देखिए लगभग सात मिनट तक इस डो को इसी तरह से छोड़ दिया है। ऊपर से इसका कवर हटाते हैं और इसके बाद आपने ना इस बैटर को फिर से उसी तरह से फेंटना है। एक बार चेक कर लीजिए, अगर आपको लगता है ज़्यादा ही थिक हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो दो से तीन मिनट तक वैसे ही आप इसको दोबारा से फेंट लीजिए। और ये देखिए हमारे जो डो है उसमें जो लचक है थोड़ी सी ना कम हो चुकी है। तो ये देखिए अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं क्योंकि हमने ऊपर पानी स्प्रिंकल किया था थोड़ा सा। और इसके वैसे ही आप इसको दो से तीन मिनट तक फेंट लीजिए। देखिए कैसा हमारा जो बैटर है यहाँ पे फूलना शुरू हो चुका है। तो ज़्यादा ही थिकनेस है इसमें। थोड़ा सा मैं इसमें ना पानी ऐड कर रहा हूँ और पानी आपने नॉर्मल वाटर का यूज़ करना है, ठंडा पानी डालना है, ठीक है। गर्म पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है बैटर बनाने के लिए। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये थोड़ी सी मेहनत है, इसका जो बैटर बनाया जाता है उसको फेंटने में थोड़ी सी मेहनत लगती है। तो इस तरह से अगर आप बैटर बना लेंगे आपकी जो जलेबी है ना एकदम परफेक्ट बनेगी। अब जलेबी बनाने के लिए हलवाई के पास तो कपड़ा होता है, बट आपके पास घर में कपड़ा नहीं है तो आप इसकी जगह देखिए ऐसी बोतल ले सकते हैं, आसानी से मार्केट में मिल जाती है। ये भी ना हो तो पाइपिंग बैग मिल जाते हैं, पाइपिंग बैग से जलेबी एकदम परफेक्ट बन जाती है। तो मेरे पास यहाँ पे देखिए मैं आपको पाइपिंग बैग से जलेबी बना के दिखाऊंगा। आगे थोड़ा सा काट देना है, ज़्यादा मोटा छेद नहीं करना है इसमें, ज़्यादा बड़ा छेद करेंगे तो आपकी जलेबी ना पतली नहीं बनेगी, करारी नहीं बनेगी, बहुत ही मोटी मोटी बन जाती है। तो देखिए छोटा सा छेद करना है आपने इसमें आगे से और इसके बाद इसको फोल्ड कर लीजिए। इस तरह से आपने गिलास लेना है और इस पाइपिंग बैग को गिलास में रख दीजिए, इससे आपको ना इसमें बैटर डालने में आसानी होगी। इसके बाद आपने इसमें ना बैटर भर देना है। ये देखिए लेडल की सहायता से पाइपिंग बैग में बैटर भर दीजिए। पाइपिंग बैग भी ना हो तो दूध के खाली पैकेट होते हैं घर में, कई बार हम दूध लेके आते हैं तो उसका यूज़ भी आप जलेबी बनाने के लिए कर सकते हैं। तो ये देखिए पाइपिंग बैग को मैंने भर दिया बैटर से, ऊपर से आपने इसको ना फोल्ड कर लेना है इस तरह से, अच्छी तरह से इसको बंद कर लीजिए। और देखिए इस तरह से पकड़ना आपने इस पाइपिंग बैग को। अब ऑयल का टेम्परेचर आपने मीडियम टू हाई रखना है जब आप इसमें जलेबी फ्राई करेंगे। और गर्म तेल में आपने राउंड राउंड करके इस तरह से जलेबी को फ्राई करने के लिए डालते जाना है। देखिए बाहर से आप शुरू कीजिएगा और अंदर में जलेबी को आपने ना ख़त्म करना है, ठीक है। आप दो तीन बार ट्राई करेंगे ना तो एकदम परफेक्ट जलेबी मार्केट वाली घर पे बना पाएंगे। और ठंडे तेल में फ्राई नहीं करना है, नहीं तो आपकी जलेबी फूलेगी नहीं। तो गरम गरम तेल में आप जलेबी को फ्राई करेंगे। उसके बाद आपने ना गैस की फ्लेम ना मीडियम टू लो कर देनी है। जब आप एक बार जलेबी को डाल देंगे ऑयल में फ्राई करने के लिए तो इन दो स्टेप को याद रखिएगा। गरम तेल में जलेबी को फ्राई करने के लिए डालना है, उसके बाद गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम कर देनी है, ठीक है। आराम से इसको पकने दीजिए, अच्छा करारा होने दीजिए और इसको दो से तीन बार आपने इसको पलटी भी कर देना है। तो देखिए जलेबी में एक अच्छा कलर आ चुका है। इसके बाद अच्छी तरह से इसका जो ऑयल है उसको आपने निकलने देना है और साथ साथ में आपने इसको चाशनी में डाल देना है। जो चाशनी है आपकी चाशनी ना थोड़ी सी गर्म होनी चाहिए, ठंडी चाशनी में नहीं डालना है। देखिए जलेबी को यहाँ पे मैंने चाशनी में डाल दिया है। कम से कम पाँच मिनट तक आप चाशनी में ही छोड़ दीजिए। तो गुनगुनी चाशनी में आप जलेबी को डालेंगे, अच्छी तरह से चाशनी जलेबी के अंदर तक चली जाएगी। अब कई बार क्या होता है कि चाशनी जो जलेबी के अंदर तक नहीं जाती है तो चाशनी को हल्का सा आप गर्म भी कर सकते हैं यहाँ पे।
आप देखिए अच्छी तरह से चाशनी जलेबी के अंदर भर चुकी है और इसके बाद आप इसको ना निकाल लीजिए और गर्मा गर्म जलेबी को ना रबड़ी के साथ सर्व कर दीजिए। तो आप जलेबी को एक बार बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं, दो से तीन दिन तक ये ख़राब भी नहीं होते, बट गर्मा गर्म जलेबी खाने का ना अपना ही मज़ा होता है। ये देखिए क्या ज़बरदस्त रसीली हमारी जलेबी बनके तैयार हो चुकी है। अब रबड़ी कैसे बनानी है, एक आपने पैन लेना है, 500 सौ एम एल आप उसमें ना दूध ऐड कीजिए। भैंस के दूध का मैंने यूज़ किया, आप फुल फैट मिल्क कोई भी यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो दूध को आपने यहाँ पे पकने देना है। थोड़ा सा दूध जो मैंने बचा लिया था उसका यूज़ कहाँ पे करना है वो भी बताता हूँ। 150 ग्राम यहाँ मैंने khoya लिया है, मार्केट में इसलिए मिल जाता है, ना मिले आप मिल्क पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। तो खोए को मैंने देखिए तोड़ के मिक्सी के अंदर जार में डाल दिया, जो दूध बचा के रखा था वो भी साथ में डाल दिया है। एकदम फाइन आपने इसका पेस्ट बना लेना है। इस तरह से आप इसका पेस्ट बना के डालेंगे, आपकी जो रबड़ी है ना एकदम स्मूथ बनेगी और पाँच मिनट में बन के तैयार भी हो जाएगी। तो खोए को भी दूध के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़े से देखिए मोटे मोटे दाने बच गए हैं खोए के। तो जब तक आपकी रबड़ी अच्छे से थिक होगी तब तक ये सारा मेल्ट हो जाएगा। फिर आपने इसमें चीनी ऐड करनी है, तो दो चम्मच मैंने इसमें चीनी के ऐड किए हैं। थोड़ा सा इलायची पाउडर भी मैंने इसमें ऐड किया है फ्लेवर के लिए, और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है और पलटा आपने कंटिन्यू चलाते रहना। हाई फ्लेम में आप इसको ना सिर्फ और सिर्फ तीन से चार मिनट तक पकाइए, आपकी जो रबड़ी है अच्छी तरह से थिक हो जाएगी। पर पलटा चलाना आपने छोड़ना नहीं है, क्योंकि जब आप इसमें khoya डाल देते हैं तो वो पैन से चिपकना शुरू हो जाती है रबड़ी जो है। तो ये देखिए अच्छी इसमें थिकनेस आ चुकी है। अब इसके बाद आपने गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और ऐसी ही आपने थोड़ी सी पतली रबड़ी कर रखनी है, क्योंकि जब इसको ना ठंडा करते हैं अच्छे से थिक हो जाती है तो इसको बॉल में निकाल देते हैं। और गर्मा गर्म जलेबी के साथ आप इस रबड़ी को सर्व कीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.